आज हम बनाएंगे चूरमा चक्की। ये राजस्थान की खास मिठाई है और इसको बनाना बहुत आसान है और ये खाने में बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो चलिए रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो चूरमा बनाने के लिए सबसे पहले हम उसकी मुठिया बनाएंगे। उसके लिए हम लेंगे लगभग दो कटोरी गेहूं का आटा। आटे को अच्छे से छान लेंगे। या हमने दो कटोरी गेहूं का आटा यूज़ में लिया है। अब हम इसमें डालेंगे लगभग आधा कटोरी सूजी। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी और अब इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसका आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। आटा गूंदने के लिए हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे, हम इसको दूध से गूंद देंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए लगभग एक कप गुनगुना दूध और थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसका आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। आटा गूंदते हुए आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल सख्त आटा गूंद के तैयार करना है, जितना हो सके उतना हार्ड आटा। तो हम इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसका सख्त सा आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। आटे को दो चार मिनट तक अच्छे से स्मूथ करेंगे और उसके बाद उसको दस मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आटे ने लगभग दस मिनट तक रेस्ट कर लिया है। अब हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना के इसकी मुठिया बना लेंगे। आपको बिल्कुल हाथ से दबा दबा के इस शेप के मुठिया बना के तैयार करना है। मुट्ठियों को आपको ऐसे लंबा और पतला बनाना है, बहुत ज़्यादा मोटे मुठिया नहीं बनाने, नहीं तो जब हम इसको deep fry करेंगे तो वो बीच में से सॉफ्ट रह जाएंगे। तो इसलिए इसको पतले पतले और मोटे मोटे मुठिया बना के तैयार करने हैं। तो हमने लगभग इसी शेप की सारी मुठिया बना के तैयार कर लिए। अब हम इसको deep fry करेंगे। मुठियों को फ्राई करने के लिए हम एक कढ़ाई में घी को गर्म करेंगे। जैसे ही घी मीडियम गर्म हो जाए हम इसमें मुठियों को डाल देंगे। कढ़ाई में जितने मुठिया आ सकते हैं एक बार आपको उतने सारे डाल देने हैं और गैस की फ्लेम को लो करके इनको फ्राई करना है। इस रेसिपी की सबसे मेन बात यही है कि आपको मुठियों को बिल्कुल अच्छे से deep fry करना है, एकदम कुरकुरा होने तक, तभी आपकी चक्की बिल्कुल बढ़िया और दानेदार बनेगी। मीडियम लो फ्लेम पे मुट्ठियों को फ्राई होने में लगभग सात से दस मिनट तक लग जाएंगे। तब तक आपको इनको चारों तरफ से फ्राई करना है अच्छे से कुरकुरा होने तक। तो लगभग सात आठ मिनट हो चुके हैं। देखिए इनका कलर कितना अच्छा गोल्डन हो चुका है। ये बिल्कुल एकदम हार्ड कुरकुरी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। जितनी अच्छी मुठिया फ्राई होगी चक्की उतनी ही बढ़िया बनेगी। तो हम सारी मुट्ठियों को अच्छे से जाली के चम्मच में निकाल लेंगे ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा घी है वो बाहर निकल जाए। अब हम बची हुई सारी मुट्ठियों को भी फ्राई कर लेंगे।
इनको भी लगभग सात आठ मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो हमने सारी मुट्ठियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर पे आने देंगे।
जैसे ही रूम टेम्परेचर पे आ जाए, हम इसको हाथ से तोड़ के बारीक कर लेंगे। आपको इसको हाथ से जितना बारीक हो सकता है उतना बारीक इसके छोटे छोटे पीस कर लेना है। तो हाथ से मुट्ठियों के जितने बारीक टुकड़े हो सकते थे हमने उतना बारीक इसको कर लिया है। अब हम इसको मिक्सी में डाल के ग्राइंड करेंगे। तो हमने एक मिक्सी का ग्राइंडर वाला जार लिया है, इसमें लगभग आधी मुट्ठियों को डाल देंगे। आपको इसको बहुत ज़्यादा नहीं पीसना, बस पल्स पे एक दो मिनट के लिए चलाना है, अच्छे से इसका दानेदार पाउडर बन के तैयार हो जाएगा। तो हमने मुट्ठियों को पीस के उस एकदम दानेदार चूरमा बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसको एक बड़ी थाली में निकाल लेंगे। अब हम इसके लिए चाशनी बना के तैयार करेंगे। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़े बड़े बड़े पीसेस है तो आप इसको एक बड़ी चलनी से छान भी सकते हैं, लेकिन इसमें मुझे कोई पीसेस नहीं लग रहे। तो अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। उसके लिए कढ़ाई में डालेंगे लगभग दो कप शक्कर, क्योंकि हमने ढाई कप आटा और सूजी लिया है तो हम इसमें दो कप चीनी का यूज़ करेंगे और उसमें डालेंगे एक कप पानी और इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे लगभग दो से चार मिनट तक। जब तक हमारी चाशनी उबलती है हम हमारे चूरमे को एक बार गर्म कर लेंगे। तो एक बड़ी कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच घी और उसमें सारा चूरमे को डाल देंगे। इसको कोई पकाना वकाना नहीं है, बस इसको हल्का सा गर्म करना है ताकि जब हम इसमें चाशनी डालें तो वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको बस एक से दो मिनट के लिए अच्छे से गर्म करना है घी में। तो चूरमे को सेकते हुए लगभग दो मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसको नीचे उतार लेंगे। तो अब हमारा चूरमा चाशनी मिलाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। चाशनी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और एक पिंच मीठा कलर, जिसको तंदूरी कलर बोलते हैं, जो मिठाइयों में डलता है ऑरेंज वाला। अब चाशनी को हम चेक करते हैं। हमें एक तार की चाशनी चाहिए बिल्कुल। तो चाशनी को चेक करते हैं। देखिए चाशनी में अच्छे से एक तार बन रहा है। अब हम गैस को फटाफट से ऑफ़ करके इसको चूरमे में मिला लेंगे। चाशनी को एक तार से ज़्यादा नहीं करना, अगर ये डेढ़ या दो तार की बन जाए तो आपको इसमें थोड़ा सा पानी मिलाना पड़ेगा, नहीं तो आपकी चक्की थोड़ी हार्ड हो जाएगी। तो हम गरम गरम चाशनी को चूरमे में मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या ड्राई फ्रूट्स डालना बिल्कुल स्किप भी कर सकते हैं, बिल्कुल बिना ड्राई फ्रूट्स भी बहुत शानदार मिठाई लगेगी। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चाशनी अच्छे से मिक्स हो जाए।
ये चक्की एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होती है। तो हमारा सारा चूरमा चाशनी में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम एक थाली को घी से अच्छे से घी ग्रीस करेंगे और उसके बाद हम सारे चूरमे को इसमें डाल के जमा देंगे। इसको फ्रीज व्रीज में रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आप बाहर ही इसको 10-15 मिनट के लिए रख देना ही अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। तो हमारी चूरमा चक्की लगभग तैयार है। ये मिठाई बहुत कम ingredients में बनके तैयार हो जाती है, लेकिन इसका टेस्ट इतना लाजवाब है, आप इसको ज़रूर एक बार बना के ट्राई करिए। तो हमारी चूरमा चक्की बिल्कुल तैयार है। ये मिठाई आराम से एक हफ्ते तक चल जाती है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।